aaina jhooth nahin bolta. एक समय की बात है, एक गांव में एक छोटी सी लड़की रहती थी अपने माता पिता के साथ। उसका नाम परी था। वह बात बात पर गुस्सा होती थी। उसकी माँ उसे हमेशा समझाया करती थी, परी बेटा, इतना गुस्सा करना अच्छी बात नहीं। लेकिन फिर भी उसके स्वभाव में कोई बदलाव नहीं आया। एक दिन परी अपने गुड़िया के साथ खेल रही थी। वहीं उसके पास टेबल पर एक सुंदर सा फलों से भरा एक टोकरी रखी हुई थी। तभी अचानक उसके छोटे भाई का हाथ उस टोकरी से टकरा गया और वह टोकरी नीचे गिर गया और उसके कई टुकड़े हो गए। परी गुस्से से बौखला उठी। तभी वहाँ पर उसकी माँ ने एक आईना लाकर उसके सामने रख दिया। गुस्से से भरी परी ने अपनी शक्ल आईने में देखा, जो कि गुस्से में बहुत ही बुरी लग रही थी। अपना ऐसा बिगड़ा चेहरा देखते ही परी का गुस्सा छूमंतर हो गया। तब उसकी माँ ने कहा, देख परी, गुस्से में तुम्हारी शक्ल आईने में कितनी बुरी लगती है, क्योंकि आईना कभी झूठ नहीं बोलता। अब परी को समझ में आ गया था कि गुस्सा करना कितना बुरा होता है। तभी से उसने गुस्सा ना करने का एक वादा अपने आप से किया।